गाइस, बहुत ही फेमस कंपनी है Mtar Technologies। एक सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की थी इसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए। रीज़न मुझे समझ में आता है, आ, वो हम लोग चार्ट में डिस्कस करेंगे। जिन लोगों को नहीं पता Mtar Technologies क्या करती है, ये 1970 में एस्टैब्लिश हुई कंपनी है जो कि mainly nuclear energy, space, aerospace, defence वगैरह में डील करती है, ठीक है। और जो लोग इसे जानते होंगे वो न्यूज़ वगैरह देख के जानते होंगे, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा ये एक्टिव रहता है शेयर, तो उससे ऐसा आपको लगता होगा कि ये शेयर शायद डिफेंस से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करता होगा, लेकिन ऐसा है नहीं। इसकी डिटेल में जब जाएंगे तो देखेंगे सबसे ज़्यादा जो इसका रेवेन्यू आता है 63% का वो आता है क्लीन एनर्जी से, जिसे आप बोल सकते हैं manufacturing power units, specifically hot boxes, supplied prototypes, hydrogen boxes and electrolysers, ठीक है। अब जो भी आप इसका मतलब समझना चाहते हैं तो इसकी वेबसाइट पे जाके आप चेक कर सकते हैं। बाकी आप ये समझ लीजिए कि क्लीन एनर्जी से इस, इसका सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है। उसके बाद आता है डिफेंस सेक्टर से और उसके बाद न्यूक्लियर सेगमेंट्स। अब इसके फेमस होने का इतना मतलब रीज़न क्या है, क्यों ये अभी हॉट टॉपिक बना हुआ है? हॉट टॉपिक बहुत सारे लोगों के लिए, देखिए सबका अलग-अलग हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों के लिए ये हॉट टॉपिक इसलिए है क्योंकि जब ये गिरते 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 यहाँ तक जब आ गया था तो लोगों ने इसे और नीचे बाय करने का प्लान कर रखा था, लेकिन ये यहीं से टर्न हो गया, ठीक है। अब ये ऊपर चला गया, अब ये यहाँ से गिर ही नहीं रहा, ये यहीं पे घूम रहा है, ठीक है। और यहाँ से ये ऊपर जाता हुआ दिख रहा है तो लोगों को ऐसा लग रहा है कि ये जो लेवल है, ये लेवल ये ब्रेक कर चुका है, जो कि हो भी सकता है। लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू इसमें थोड़े डिफरेंट हैं, वो मैं थोड़ी देर में बता दूंगा। पहले इसके फंडामेंटल्स चेक करते हैं। देखिए, अगर इसका एनुअल नेट सेल्स देखेंगे तो कंटिन्यूअसली ऊपर जाता हुआ है, अभी रिसेंट में तो काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाता हुआ है। और वहीं अगर इसका कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट देखेंगे तो ये तो बहुत ही ज़बरदस्त दिखेगा। क्यों? देखिए, एक तो ये कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है, ऊपर से अगर हर दूसरे साल में आप देखेंगे, मीन्स यहाँ 31 है, इस साल को छोड़ के अगले साल देखेंगे तो ये डबल हो गया। फिर यहाँ कितना है 46, एक साल छोड़ के अगले साल देखेंगे तो कितना हो गया, डबल हो गया। तो कोई भी शेयर अगर हर अल्टरनेट ईयर में अगर डबल अपनी प्रॉफिट शो कर रहा है तो वो शेयर गाइस जैसा बजाज फाइनेंस था वैसा शेयर बन सकता है, अगर वैसी ही प्रॉफिट की ग्रोथ वो हर साल दिखाता रहा तो। फिर से बताता हूँ, कोई भी शेयर अगर एक साल छोड़ के अगले साल में डबल प्रॉफिट शो कर रहा है और फिर वैसा ही काम वो फिर से कर रहा है तो वो शेयर बजाज फाइनेंस के जैसी ग्रोथ दिखा सकता है, जो कि निफ्टी का सबसे ज़्यादा ग्रोथ देने वाला शेयर है। कंसिस्टेंट कंपाउंडर की बात कर रहा हूँ मैं, मल्टी बैगर की नहीं, कंसिस्टेंट कंपाउंडर की, ठीक है। तो कहने का क्या मतलब है? कहने का मतलब ये है कि इसके अगले साल जो आपको एनुअल नेट प्रॉफिट का पहाड़ दिखेगा वो इसका डबल होना चाहिए। मेरे ख्याल से कितना, 120 करोड़ से ऊपर होना चाहिए। तो ये इसी ट्रेंड को फॉलो करता हुआ मिलेगा, ठीक है। तो देखिए नेट प्रॉफिट अगर हम लोग चेक कर रहे हैं तो ये बहुत ही ज़बरदस्त दिख रही है कंपनी। अगर आप वेट नहीं करना चाहते तो इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। इसके लास्ट क्वार्टर ऐड होने के बाद भी आप इसमें, अ, अपनी प्लानिंग कर सकते हैं, लेकिन ये ऑलरेडी अभी अपने एक साल पहले के पहले साल के प्रॉफिट के डबल हो चुका है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट तो इसमें किया जा सकता है, लेकिन इसके लेवल्स हम लोग देख लेते हैं, पीई की वैल्यूएशन देख लेते हैं कहाँ पर है, अपने मीडियन के आसपास है, तब हम लोग उसको कंसिडर करेंगे और कॉन्फिडेंटली बाय करेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है, हम लोग मैक्स देख रहे हैं, इसका पीई रेशियो, मीडियन कहाँ पर है, मीडियन है 80 के थोड़ा सा नीचे, लेकिन इसकी वैल्यूएशन अभी कहाँ चल रही है पीई की, 61 या 62 के आसपास, मतलब अंडर वैल्यूड है ये अभी, ठीक है। तो इसे खरीदा जा सकता है, ठीक है। टेक्निकली जब हम लोग कैंडल्स वाले चार्ट में जाएंगे तो वहाँ कुछ और देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे देखने पे हम लोग को फंडामेंटली क्या मालूम चल रहा है कि देखिए पहाड़ ऊपर जा रहे हैं, पी क्या हुआ है नीचे आ चुका है, अभी अंडर वैल्यूड है, यहाँ से पलट रहा है, तो हम लोग यहाँ पे एक बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। ये गलत नहीं होगा, यहाँ बाइंग की जा सकती है। चलिए पहली बार डिस्कशन कर रहे हैं तो फंडामेंटल्स थोड़े और अच्छे से डिस्कस करते हैं। मार्केट कैप कितना है, 5700 करोड़। स्टॉक का पीई कितना है, 61.4, जो कि इंडस्ट्री पीई से डबल है, ठीक है। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हाई पीई है तो नुकसान वाली चीज़ है, हो सकता है स्टॉक गिर जाए। देखिए गिर तो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि ये बहुत ज़्यादा रिस्की है। बहुत सारी चीज़ें डिफाइन होती हैं तब हमको पता चलता है कि स्टॉक रिस्की है या नहीं, ठीक है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि बहुत सारे ज़्यादातर लोग इसे ख़रीदना चाहते हैं और ये 60 का 100 भी हो सकता है, 120 भी हो सकता है, 150 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, नीचे भी जा सकता है। लेकिन इसका सिर्फ यही मतलब नहीं होता कि ये कॉस्टली है नीचे ही गिरेगा, ठीक है। ये बात हमेशा अपने ध्यान में रखना। अब आर ओ सी कितना है, 15.7 है, अपने एवरेज के आसपास ही है, जो हम लोग मानते हैं एवरेज कितना 15%, उसके ऊपर रहता है तो ठीक ठाक मानते हैं, तो उसके आसपास ही इसका आर ओ सी है। तीन साल का अगर आर ओ सी देखेंगे तो 17.6% का एवरेज है, तो ठीक ठाक है। आर ओ ई देखेंगे तो कम है, रिटर्न ऑन इक्विटी कम है, ठीक है। डेट देखेंगे तो ना के बराबर है, 0.24, अ, का डेट टू इक्विटी रेशियो है। प्रोमोटर्स होल्डिंग 46.6% है, जिसमें से इन्होंने इतना 8.27 गिरवी रखा हुआ है, 8.27%, 46.6% में से गिरवी रखा हुआ है, ठीक है। तो ये पॉइंट ध्यान रखना, ये एक इसका नेगेटिव पॉइंट है। फेस वैल्यू कितना है? टेन, तो ये स्प्लिट भी हो सकता है और अगर ये स्प्लिट हुआ तो इसमें एक तेज़ी उसकी वजह से भी आ सकती है। डिविडेंड भी ये कंपनी थोड़ा बहुत देती है, दो तीन रुपए का, बहुत ज़्यादा डिविडेंड ये कंपनी नहीं देती, ठीक है। पूरा पैसा ये अपने ग्रोथ में लगाती है, तो वो अच्छी बात है। कंपैरिजन में चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये अपने इंडस्ट्री में मार्केट की लीडर है, ठीक है, मार्केट कैप के हिसाब से। और अगर पी के हिसाब से भी देखेंगे तो ये सबके ऊपर ही चलती है, ठीक है, सबसे ज़्यादा अच्छी कंपनी, डिमांडिंग कंपनी है ये। सी ए जी आर का डेटा ज़्यादा है नहीं, लास्ट वन ईयर का आपको ट्वेंटी फोर परसेंट दिखेगा, जो कि ठीक है। और प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो बहुत अच्छी प्रॉफिट ग्रोथ आपको दिख जाएगी। बैलेंस शीट चेक करेंगे तो रिजर्व्स इसके आ, पहले ज़्यादा थे, फिर कम होने लगे, फिर अभी बहुत अच्छे तरीके से बढ़ रहे हैं, ठीक है। बोरोइंग्स अगर चेक करेंगे तो बोरोइंग्स भी कम ज़्यादा कम ज़्यादा होती रहती है, लेकिन अभी बोरोइंग्स बढ़ी है, ठीक है। तो ये एक नेगेटिव चीज़ है इसमें। तो टोटल लाइबिलिटीज़ अगर चेक करेंगे तो लाइबिलिटीज़ यहाँ पे भी बढ़ा है, तो टोटल ओवरऑल ये बढ़ा है, ठीक है। और फिक्स्ड एसेट अगर चेक करेंगे तो एसेट्स इनके आ, पहले से थोड़े से कम हो रहे थे, मींस जो इसका पहले का डेटा है ना, ये पहले का, तो यहाँ पे यहाँ से यहाँ मिडिल एज में इसमें थोड़ा सा ड्रॉबैक दिखा था, फिर यहाँ से यहाँ में इस एरिया में इसमें बेटर होता हुआ दिख रहा है, ठीक है। फिक्स्ड एसेट में भी चेक करेंगे तो यहाँ पे बेटर होता हुआ दिख रहा है। बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो ये थोड़ा न्यूज़ में ज़्यादा रहता है। बीच में एक बार आ, इसमें सेवन एट परसेंट की सेलिंग आ गई थी एक ही दिन में, आ, क्योंकि प्रमोटर्स ने अपनी इसमें से स्टेक कम कर दी थी। कहाँ पे? यहाँ से यहाँ पे, ठीक है। तो आप जब चार्ट में जाके देखेंगे तो यहाँ से यहाँ जब इसमें चेंज आया था तो इधर कहीं पे इसमें एक दिन ही सेवन टू नाइन परसेंट के आसपास की गिरावट आई थी, जितना मुझे याद है। हम लोग देख लेंगे चार्ट में। तो अभी कितना स्टेक होल्ड कर रहे हैं promoters? Forty six point six three percent. तो पहले ये अच्छा दिख रहा था, अभी थोड़ा कम अच्छा दिख रहा है, है ना। और F I I foreign investors कितना होल्ड कर रहे हैं? एफ I I ने जितना रखा हुआ था उसका थोड़ा स्टेक कम करके अभी two point five one percent hold किया हुआ है। म्यूचुअल फंड के पास कितना है? म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक बढ़ा लिया था यहाँ पे और वही ये लोग अभी मेंटेन कर रहे हैं। यहाँ पे अगर देखेंगे तो नियर बाई से ये इन्होंने भी कम कर दिया, ठीक है। म्यूचुअल फंड ने भी कम किया, तो सबने यहाँ पे कम किया ही है, इंक्लूडिंग प्रमोटर्स। लेकिन बेचारी पब्लिक ने अपना स्टेक बढ़ाया हुआ है, तो बेचारा नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। प्रॉफिट वगैरह सब अच्छा ही है, तो बेचारा बोलने वाला कुछ नहीं है इसमें, है ना। चलिए अब चेक करते हैं टेक्निकली ये हमको कहाँ कहाँ ऑप्शन दे रहा है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, ठीक है। तो मेरे जो अलर्ट्स लगे थे इसमें मन शुरू से मैं भी इसको ट्रैक कर रहा हूँ, लेकिन इसमें कभी भी मुझे इन्वेस्टमेंट के चांसेस मिले ही नहीं। दो बार चांसेस मिले थे, लेकिन वो किस तरह से मिले थे मैं वो बताता हूँ, ठीक है। पहले मिले थे मुझे मई जून के आसपास, जो कि यहाँ पे कहीं पे पंद्रह सौ का। देखिए दोनों बार मुझे चांसेस इसमें पंद्रह सौ का ही पड़ा था, ठीक है, पंद्रह सौ ही इसका दोनों बार मेरा मंथली टारगेट है ये, ठीक है। मंथली जो इंडिकेटर था मेरा, मंथली इंडिकेटर मुझे पंद्रह सौ शो कर रहा था। कहाँ पे? एक बार यहाँ पे और एक बार यहाँ पे, ठीक है। दोनों जगह पंद्रह सौ का ही इंडिकेटर था कोइंसिडेंटली। और इधर मैंने क्यों नहीं बाई किया था, क्योंकि इतना शार्प फॉल आया था इसमें, इसीलिए मैंने यहाँ पे बाय नहीं किया था। ऊपर से यहीं कहीं पे शायद इसकी न्यूज़ वगैरह आ रही थी मार्केट में कि इसमें प्रमोटर्स ने अपनी स्टेक कम कर दिया है वगैरह वगैरह, बहुत कुछ आ रहा था। ऊपर से ये डिफेंस सेक्टर का है तो थोड़ा डिफेंस में मैं पॉजिटिव पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं हूँ, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट चेंज होगी तो डिफेंस सेक्टर वाले जितने स्टॉक अभी भाग रहे हैं तो वो फिर से वापस हो सकता है चेंज हो जाए। तो उस हिसाब से मैं इसमें इन्वेस्टमेंट वगैरह नहीं देख रहा था करने के लिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे अलर्ट आने के बाद भी पंद्रह सौ पे इन्वेस्टमेंट नहीं किया। फिर यहाँ से ये बहुत ज़्यादा गिरा, ठीक है, और यहाँ पर यहाँ तक गिर के ये यहाँ से ऊपर गया, उसके बाद कभी उस लेवल पे वापस नहीं आया, ठीक है। और उसके बाद मेरे कोई मंथली लेवल हिट नहीं हुए थे। यहाँ पे जाके एक बार और फिर से पंद्रह सौ का मंथली लेवल मेरा हिट हुआ, जो कि अच्छा दिख रहा था। अगर ये यहाँ से बहुत ऊपर चले जाता है तो ये मेरा चांस मिस हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसमें ज़्यादा पॉजिटिव था नहीं, इसलिए मैंने इस पर वीडियो नहीं बनाई थी। अदरवाइज़ इसका पंद्रह सौ का ही लेवल दोनों जगह बन रहा था। ईयरली लेवल इसने कभी भी हिट नहीं किया, ईयरली लेवल के आसपास भी नहीं आया। आप देख सकते हैं क्यों नहीं आया। इसके आरएसआई में जब आप चेक करेंगे तो ईयरली लेवल कहाँ होता है? ईयरली लेवल बहुत ज़्यादा जब कोई स्टॉक गिर जाता है ना तब वो हिट करता है। लेकिन आप आरएसआई देखिए, इसका कभी फिफ्टी पर ही नहीं आया, ठीक है। यहाँ पे फिफ्टी है, फिफ्टी पर ही कभी नहीं आया ये। और जब इसमें बाइंग के ऑप्शंस थे यहाँ पर भी, तो देखिए फिफ्टी पे नहीं था, ठीक है, फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री के आसपास कहीं पे था। तो जब कोई चीज़ फिफ्टी टू या फोर्टी वन इस तरह पे रहती है ना, तो फिफ्टी टू पे रहने पे लगता है फिफ्टी पे आ जाए तो लूँगा, फोर्टी वन पे रहता है तो लगता है फोर्टी पे आ जाए तो लूँगा। तो वो कॉमन साइकोलॉजी है, सबके दिमाग वैसे ही काम करते हैं। तो ये यहीं पे आके थोड़ा सा छू के फिर वापस चला गया, है ना। और अभी बाइंग के चांसेस हमको पीई से दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पे इसको क्लीन कर देता हूँ। यहाँ पे जब आप अभी देखेंगे तो ये दिख जाएगा कि सिक्सटी से ऊपर है, मतलब अभी ये कॉस्टली दिख रहा है आरएसआई देखने पर, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ से ये गिर जाए। अभी ये उल्टा हैमर जैसा भी दिख रहा है, नीचे जाता हुआ हैमर। तो मैं वैसे ये हैमर वगैरह कुछ मानता नहीं हूँ, लेकिन अगर आप इसे मानते हैं तो ये हैमर भी ऐसा इंडिकेट कर रहा है कि ये नीचे जाएगा, ठीक है। लेकिन पीई के चार्ट में हमने क्या देखा था कि वो अच्छी वैल्यूएशन है, अंडर वैल्यूड है, वो वहाँ से ऊपर जाने का ज़्यादा दम रखता है। तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन ज़रूर है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग दो चीज़ों में से एक चीज़ कर सकते हैं। देखिए, अगर आप इसमें बहुत ज़्यादा बुलिश हो, ठीक है, बिल्कुल ही पैनिक हो रहे हो कि नहीं मेरे से छूट जाएगा, ये बहुत अच्छा शेयर है, प्रॉफिट्स डबल हो रहे हैं हर दूसरे साल में, तो देखो आप एक छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट यहाँ करना है तो आप कर सकते हो, ठीक है। अभी नहीं, क्यों नहीं, क्योंकि ये देखिए ये है इसका डेली कैंडल का चार्ट, राइट। ये देखिए डेली कैंडल है, तो डेली कैंडल के चार्ट में क्या दिख रहा है, ये कहाँ घूम रहा है, अपने अपर बॉलिंजर के आसपास घूम रहा है।
तो अगर आपको लेना ही है तो आप एक क्या करो, अपने चार्ट में 25 डेज़ का या 20 डेज़ का मूविंग एवरेज लगा लो, ठीक है। तो कोई भी स्टॉक जो होता है ना, उसका कैंडल 10 डेज़ और 20 डेज़ के मूविंग एवरेज के आसपास आके ही वापस ऊपर जाता है। तो अगर आपको लगता है कि ये नीचे बहुत ज़्यादा नहीं गिरेगा तो एक एक बात तो पक्की है, ये 10 डेज़ या 20 डेज़ के मूविंग एवरेज के आसपास ज़रूर आएगा, जहाँ पे ये अभी तो नहीं है, ठीक है। तो ये पॉइंट इसे बाय करने का अभी तो बिल्कुल सही नहीं है, ठीक है। चलिए वापस चलते हैं मंथली कैंडल पे। अब देखिए दो स्ट्रैटेजी हो सकती है। जो मैंने अभी बताया ten days twenty days moving average वाला, वो अलग चीज़ है, ठीक है। वहाँ पे बहुत छोटी एसआईपी करनी है, बहुत ही छोटी, ठीक है। आपके इन्वेस्टमेंट जो भी अमाउंट आपने डिसाइड करके रखा है, आप उसका टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट आप डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या करें, उसके बाद आप ये कर सकते हो कि या तो आप मेरे मंथली जो टारगेट होता है, एवरी मंथ जो एक टारगेट बनता है, उस टारगेट पे आप बाय कर सकते हो, ठीक है। या फिर ये जो लाइन मैंने बनाई है, ठीक है, ये लाइन आप भी बना सकते हो अपने चार्ट में, ज़ीरोधा में, अपस्टॉक्स में, किसी में भी। ये लाइन देखो कैसे बनाया मैंने, यहाँ पे बेस लिया, यहाँ पे बेस लिया, और मैं ये कंसिडर कर रहा हूँ कि शायद फ्यूचर में कभी ये इसी लाइन पे मुझे मिल जाए, ठीक है। तो कोई मतलब नहीं बनता अगर ये यहाँ तक जाए और फिर वापस यहाँ तक आ जाए, तो मेरा तो ये पूरा टाइम वेस्ट होगा, है ना। मैं ऐसा गेस कर रहा हूँ सिर्फ, ऐसा ज़रूरी नहीं है यहाँ पे आ ही जाएगा, हो सकता है कई सालों के बाद ये आगे जाके कहीं पे इस लाइन को टच करे या ना भी टच करे, ठीक है। तो ये एक स्ट्रैटेजी हो गई कि आप इस लाइन पे बाय कर लो। दूसरी स्ट्रैटेजी क्या हो गई, आप मेरे मंथली जो मेरे टारगेट होते हैं उस पे बाय कर लो। तीसरी चीज़, एक और चीज़ आप कर सकते हो, अगर आपको बहुत नीचे लेना है, ठीक है, जहाँ पे मुझे नहीं लगता ये जाएगा इतनी जल्दी और इतनी आसानी से, क्योंकि प्रॉफिट्स बहुत अच्छे हैं। देखिए यहाँ पे एक बेस बन रहा था, यहाँ पे एक बेस बन रहा था, ये एक कॉमन बेस दिख रहा है, तो अगर इसको तोड़ देता है ना ब्लू लाइन को, तो यहाँ पे आप अपनी सेकेंड और फाइनल एसआईपी मान सकते हो। अब देखो अगर आप पूछ रहे हो कि मेरा मंथली टारगेट इस मंथ का कहाँ पर है, तो देखिए फिर से मंथली टारगेट 1500 ही है, ओके। अब ये क्या कोइंसिडेंस है मुझे नहीं पता, आ, मैं कैसे निकालता हूँ ये भी मैं अभी नहीं, बाद में कभी बताऊँगा, क्योंकि अभी ये प्रूफ हुआ नहीं है ये ट्रिक जो मैं बताता हूँ मंथली टारगेट वाली, है ना। पिछले वीडियोस में भी मैंने बताया था, जब प्रूफ हो जाएगा तो मैं प्रूफ के साथ आपको बताऊँगा, ओके। लेकिन अभी के टाइम पे यहाँ पे भी 1500 हिट हुआ था, आ, लेकिन वो नीचे चला गया, तो ये फेलियर ही माना जा सकता है। लेकिन यहाँ पे जब 1500 हिट हुआ था तो ये एक सक्सेस माना जाएगा, अगर ये यहाँ से सडनली अभी कल परसों से ही नीचे नहीं गिरने लगता तो, है ना। तो 1500 का ही लेवल अभी भी बन रहा है। अगर ये वापस यहाँ से गिरता है तो यहाँ कहीं 1500 पे हमको अगर मिल जाए तो यहाँ पे बहुत अच्छा माना जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारा ब्लू लाइन भी है और यहाँ पे हमारा 1500 का लेवल भी है। तो अगर ये ऐसे ऐसे करके कुछ होते हुए जो भी यहाँ को किसी भी तरह का अगर कैंडल बनाते हुए ये अगर इस तरह से या इस तरह से जैसे भी मुझे अगर इधर इस पोजीशन पे मिल जाता है, मतलब कहाँ पे, इस साल के लगभग एंड में कहीं पे, ठीक है, अगर मुझे इस लाइन पे मिल जाता है 1500 के लेवल पे, तो इसमें मैं एक छोटी सी एसआईपी कर सकता हूँ। मैं इसमें इन्वेस्टेड नहीं हूँ तो पहली एसआईपी अगर मैं इसमें करूँगा तो जैसा मैंने बोला टेन परसेंट या twenty percent of my decided amount मैं इसमें पंद्रह सौ पे इन्वेस्टमेंट करूँगा, ठीक है। उसके नीचे के जो लेवल है मैंने आपको बोल दिया, ये अच्छा एक लेवल दिख रहा है, तो आप तेरह सौ के आसपास या बारह सौ पचास के आसपास में दूसरी और फाइनल एसआईपी इसमें कर सकते हो। इसके नीचे अगर ये जाता है तो थोड़ा डेंजरस हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा जो इस पे पॉइंट ऑफ व्यू था मैंने आपको बता दिया, जो मेरे टारगेट्स मुझे सही लगते हैं मैंने वो भी आपको बता दिया। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हो, किसी और स्टॉक पे अगर रिव्यू चाहते हो तो वो भी कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हो, ठीक है। बाकी अगर आ, मेरे कुछ अलर्ट्स ऐसे रहते हैं जो मैं सिर्फ टेलीग्राम पे ही देता हूँ टाइम की कमी की वजह से, इसलिए नहीं कि मैं आ, वो प्रीमियम है या ऐसा कुछ, कोई भी उसे ज्वाइन कर सकता है। मैं टेलीग्राम पे सिर्फ इसलिए देता हूँ, कभी-कभी मेरे पास टाइम नहीं रहता तो मैं उसमें जो भी मेरे शॉर्ट टर्म अलर्ट्स रहते हैं या लॉन्ग टर्म अलर्ट्स रहते हैं मैं उसमें पिंग करता जाता हूँ, तो आप टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में।